Hello friends, welcome to my channel. Friends चलिए बात करते हैं nifty के वीकली एनालिसिस की और nifty को कैसे हम मंडे में ट्रेड प्लान कर सकते हैं और क्या स्ट्रक्चर बन रहे हैं। देखिए ये एनालाइज करना थोड़ा सा अलग तरीके से एनालाइज हम कर रहे हैं इसको, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग पाए कि आप भी कैसे एनालाइज मार्केट को कर सकते हैं और कैसे आपको ट्रेड बनता है और कैसे आप अच्छे अपने अच्छे खासे पैसे मार्केट में बना सकते हैं। सारा जो गेम है ना, सारा गेम आपके माइंड का है। माइंड में आपके कौन से लेवल्स बन रहे हैं, कौन सा सेटअप आपको बन रहा है और उस सेटअप आपको ट्रेड लेना है। ये कब होगा? जब आप खुद थोड़ा सा वर्कआउट करेंगे, सारे एंगल से हम मार्केट को वॉच आउट करेंगे, then आपको ईजिली समझ में आएगा। तो आप सबसे पहले बा-, बात करते हैं nifty के वीकली टाइम फ्रेम पे। तो let me let me change the time frame of the Nifty now. Time frame Nifty का हमने चेंज किया है। अगर आप ध्यान दें कि nifty के टाइम फ्रेम पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैंडल बनी है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कैंडल है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा कौन से कैंडल का फॉर्मेशन यहाँ पे बन रहा है। I hope बहुत सारे लोगों को इस कैंडल के बारे में पता होगा, फिर भी एक बार कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। Let me open the, this is a doji formation. Basically doji formation क्या होता है? डोजी फॉर्मेशन मतलब मार्केट में होता है कि ना बुल्स को पता है मार्केट किधर जाने वाला है, ना बियर्स को पता है मार्केट किधर जाने वाला है। बेसिकली इनडिसीजन होता है, इनडाइसिसिव होता है कि मार्केट ऊपर जाना है या नीचे जाना पता नहीं होता है। इस केस में क्या होता है, एक आपको अच्छा मूव मिलेगा। अब ये मूव आपको अपर साइड में मिल सकता है, लोअर साइड में मिलता है, तो आपको वेट करना पड़ेगा अपनी अप-, अपनी अपॉर्चुनिटी का कि मार्केट किस साइड को ब्रेकआउट करता है, अपर साइड में या लोअर साइड में, क्योंकि जिस साइड ब्रेक करेगा फिर मार्केट आपका डायरेक्शनल जाएगा। क्लियर? तो वीकली टाइम फ्रेम बहुत इंटरेस्टिंग कैंडल बनी है। सेकंड थिंग देखेंगे मार्केट जो है on the weekly time frame basis, last time जब ये कैंडल बनी इसका फॉल जो आया उसका one week, two week, three week, four week, four week से कंटिन्यूअस इस लेवल को होल्ड कर रहा है आपका। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना कि कंटिन्यूअस फोर वीक से इस लेवल को होल्ड कर रहा है, that mean strong है। Then seventeen thousand eight hundred आपका स्ट्रॉन्ग आपका सपोर्ट है। तो nifty जब तक इसके नीचे एक या दो क्लोज ना दे, ध्यान रखिए एक दिन दो दिन क्लोज ना दे, क्लोजिंग is the important, तब तक मार्केट में आप वेट कर सकते हैं, मार्केट कभी भी रिवर्स कर सकता है। लेकिन क्लोज देगा दिन बड़ा फॉल आ सकता है, उन द, इन that case आपको सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का लेवल भी देखने को मिल सकता है। सेकंड थिंग अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस भी देखने को मिल रहा है जो nifty अभी होल्ड कर रहा है, और ये इंपॉर्टेंट अगेन इस ट्रेंड लाइन पे यहाँ पे आपका बन रहा है। तो अब यहाँ पे डबल आपको कंफर्मेशन मिल रहा है कि एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन भी है, then आपका इस कैंडल का हाई भी है। आप प्रीवियस दो कैंडल्स का इनका भी हाई आप देख सकते हैं कि ये कैंडल आपके पास है। Clear? Now we are going to add one more indicator on this, that we are going to add a Bollinger band. Now after adding a Bollinger band, now आपको कुछ इंटरेस्टिंग पैटर्न्स नजर आएंगे।
आपका बोलिंजर बैंड है, ये आपका मिडिल बैंड है। लास्ट टाइम देखेंगे अगर आप nifty को तो nifty one two three three times जो बोलिंजर बैंड के जो ट्वेंटी एस एम ए लाइन है इसको इसने सपोर्ट लिया और इसका मार्केट ऊपर गया, लास्ट हाई को भी इसने ब्रेक कर दिया। अगेन मार्केट ने जब अपर बैंड से फॉल किया तो अगेन ये ट्वेंटी एस एम ए लाइन को ही सपोर्ट ले रहा है। तो जो कहना कि मार्केट ने वन टू थ्री फोर टाइम्स जो सपोर्ट लिया है, बेसिकली वो ट्वेंटी एस एम ए लाइन को ही सपोर्ट ले रहा है, ले रहा है। तो एज पर प्राइस एक्शन भी मार्केट जो है इसको अच्छा खासा सपोर्ट मान रहा है। तो जब तक इस लेवल को ब्रेक ना करते, ध्यान कि ब्रेक करके दो एक दो दिन सस्टेन ना करे on the weekly time frame बेची, तब तक मार्केट में आपको अपने पोजीशंस को केयरफुली हैंडल करना है और इसको ब्रेक करके सस्टेन करते देन आप इमेजिन कर सकते हैं मार्केट में लोअर बैंड तक टच करने के भी चांसेस बढ़े आएंगे। क्लियर? तो अभी तो मार्केट में इसको सपोर्ट कर, जब तक इसमें सपोर्ट नहीं कर, आप जब तक इसको सपोर्ट यहाँ पे ले रहा है आपको ट्वेंटी एस एम लाइन में, तब तक आपको बच के रहना है। क्लियर? लॉन्ग साइड का ट्रेड भी अभी इनिशिएट नहीं कर सकते क्योंकि मार्केट बार बार जब तक लॉन्ग साइड का ट्रेड जब तक इनिशिएट नहीं होगा फुली कॉन्फिडेंट, तब तक मार्केट इस लेवल को ब्रेक ना कर दे। लेवल कौन सा आपका eighteen hundred two hundred, eighteen thousand two hundred का लेवल, इसको ब्रेक कर दे। ब्रेक करके वापस रिटेस्ट करने आया, रिटेस्ट करने के बाद जब मार्केट निकलेगा देन आपको एक लॉन्ग साइड का अच्छा ट्रेड देखने को मिलेगा on the weekly time frame. Basically weekly time frame में जो ट्रेडिंग होती है और नॉर्मली पोजिशन लोग ही करते हैं। नाउ चार्ट को कन्वर्ट करते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। जब चार्ट को कन्वर्ट करेंगे डेली टाइम फ्रेम पे तो again just like bank Nifty, bank Nifty में अगर आप देखा जो हमने एनालाइज किया था बैंक nifty में, अगर बैंक nifty का एनालिसिस वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसको जाकर देख लीजिएगा, काफ़ी आपको आइडिया लग जाएगा। तो जो बोलिंजर बैंड है इसके लोअर बैंड पे आप ध्यान देखिए, वीकली टाइम फ्रेम पे इस पे ट्वेंटी एस एम ए की लाइन को सपोर्ट ले रहा है, ऑन डेली टाइम फ्रेम पे ये लोअर बैंड जो है इस पर सपोर्ट ले रहा है। तो दोनों ही एंगल से आपको सपोर्ट देखने को मिल रहा है कि मार्केट जो है कहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर इसको निकलेगा ऊपर तो फिर आपका ट्वेंटी एस एम ए लाइन जो आपका, मैं बार बार इस हाई की बात कर रहा हूँ, इस हाई के आसपास में या इसके ऊपर भी क्लोज आपको दे देगा, तो eighteen hundred, eighteen thousand two hundred का लेवल क्लोज दे देगा। अगर इसके ऊपर क्लोज करता है देन आपको एटीन थाउजेंड टू फोर हंड्रेड का लेवल आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर? तो ये तो बात हो गई आपकी डेली टाइम फ्रेम पर और वीकली टाइम पर nifty के ट्रेडिंग प्लान के ट्रेडिंग सेटअप के बारे में। नाउ बोलिंजर बैंड को हाइड करते हैं। नाउ बात करते हैं मंडे को हमको कैसे nifty में ट्रेड प्लान करना है। तो for, for that we can change first, first we can, we are going to use hourly chart frame. Hourly से क्या होगा, थोड़ा सा आपको एक डायरेक्शनल मार्केट में पता चलेगा मार्केट में क्या हो रहा है आवरली, क्योंकि ट्रेड हमें इसी हिसाब से करना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट ये ट्रेंड लाइन है जो लॉन्ग टाइम से चली आ रही है। मार्केट ने मल्टीपल टाइम इसको सब इसको रेजिस्टेंस फेस किया है। दैट मीन्स अगर आप देखेंगे आवरली टाइम फ्रेम पे तो अगेन ये इसी लाइन के पास जो ये हाई बना हुआ हमारा 18,014 का लेवल, 18,040 का जो लेवल है, इंपॉर्टेंट 18,000 आपका इंपॉर्टेंट लेवल है। इसके ऊपर जब तक मार्केट या डबल आप देख सकते हैं इसके ऊपर जब तक मार्केट नहीं निकलेगा तब तक मार्केट में आपको बुलिश का सिग्नल नहीं मिलेगा और मेन जो आप, आपका बुलिश सिग्नल आएगा वो इसको ब्रेक करने के बाद आएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि मार्केट इस लेवल पे कैसा रिएक्ट, रिएक्ट कर रहा है on, on the hourly chart frame पे। नाउ आप कैसे ट्रेड को प्लान करना है तो उसके लिए चार्ट को कन्वर्ट करते हैं फिफ्टीन मिनट्स में।
फिफ्टीन मिनट से क्यों कर रहे हैं? ताकि आपको आइडिया लग पाए कैसे आपको ट्रेड प्लान करना है, कैसे हमको बैंक nifty में ट्रेड को लेना है। ना देखें, आप देखें फिफ्टीन मिनट चार्ट फ्रेम पे कि अगेन जो हमारा ये सपोर्ट एरिया इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है, आप देखते हैं कि यहाँ पे मार्केट ने ट्रिपल टॉप ट्रिपल बॉटम बनाया और ये रेजिस्टेंस का जो एरिया था हमारा, इसको nifty ने फाइनली ब्रेक किया और एक इनसाइड बार कैंडल बनाया। इनसाइड बार बना के मार्केट ने सडन आपका स्पाइक दिया और फिर जो इंपॉर्टेंट ये एरिया था, जो एक तरीके से रेजिस्टेंस था, उसको मार्केट ने ब्रेक कर, जो पिछली प्रीवियस काफ़ी बार आप देखेंगे मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रहा था, उसको फाइनली ब्रेक किया और ब्रेक करने के बाद इसने रिटेस्ट भी कर लिया है। क्लियर? तो अब आपको एक ट्रेड कैसे बनता है, ट्रेड ध्यान रखिए ट्रेड कैसे बनता है। अगर मार्केट इस लेवल को ऊपर निकलता है, ध्यान रखिएगा, nifty में छोटे ट्रेड्स प्लान करेंगे, बड़े ट्रेड्स आपको अभी नहीं मिलने वाले हैं, तो जैसे ही इसके हाई को निकालता है देन इमीडिएट आपको टारगेट यहाँ तक अचीव हो जाएगा। ध्यान रखिए, अगर जैसे ही इसके हाई को निकालता है यहाँ पे इमीडिएट आपको टारगेट जो है मिल जाएगा। इसके ऊपर सस्टेन करता है देन आपको डबल यहाँ पर रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। इसके ऊपर सस्टेन करता है देन आपको 18,200 का लेवल जो है वहाँ तक मार्केट फिर जा सकता है। लेकिन अगर इसके नीचे सस्टेन कर गया, एक कैंडल क्लोज इसके नीचे दे दिया बैंक nifty ने, ध्यान रखिएगा nifty अगर इसके नीचे सस्टेन कर दिया, क्लोज दे दिया, देन इमीडिएट यहाँ सेलिंग देखने को मिलेगी और टारगेट आपका फर्स्ट टारगेट 17,860 का फर्स्ट टारगेट आपका होने वाला है। सेकंड टारगेट अगेन हमारा 17,800 का लेवल, अब जो सपोर्ट एरिया यहाँ तक होने वाला है। तो बेसिकली आपको इस जोन में जो है कोई ट्रेड नहीं लेना, आपको वेट एंड वॉच करना है मार्केट कहाँ पे जाने वाला है। अगर market by chance gap up open होता है, गैप अप कहाँ पे होता है, अगर इस लेवल के आसपास गैप अप होता है तो डबल रेजिस्टेंस है यहाँ पे, तो मार्केट में जाहिर से जितने लोग ओपन पोजीशन लेकर गए प्रॉफिट्स को बुक करेंगे तो प्रॉफिट्स बुकिंग आएगी और वापस फिर इस लेवल को टच करती है। ध्यान रखिएगा, प्रॉफिट बुकिंग आती है और वापस इस लेवल लेवल को टच करके निकलती है, देन आप बाइंग प्लान कर सकते हैं। सेलिंग का प्लानिंग आपको इसके बाद ही करनी है, इससे पहले आपको सेलिंग प्लान नहीं करना है। क्लियर? तो आई होप आपको बैंक nifty का जो है कंप्लीट वीकली वीकली बेस पे, डेली बेस पे और फिर इंट्राडे बेस पे फिफ्टीन टाइम फ्रेम आपको सारे लेवल्स जो है और सेटअप जो है क्लियर क्लियर होंगे, जिसके आपको ट्रेड प्लान करना है। देखिए लेवल्स और सेटअप आपके माइंड में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, तभी आपको एक परफेक्ट ट्रेड मिलेगा। पूरे दिन में मार्केट में आपको पैसा बनाने के लिए केवल आपको एक ही परफेक्ट ट्रेड चाहिए, आपको दस ट्रेड लेने की जरूरत नहीं। दस ट्रेड अगर आप लेते हैं तो उसमें आपका केवल ब्रोकरेज जाएगा, आपको प्रॉफिट नहीं होगा। लेकिन एक ट्रेड भी अच्छा अगर आप मिल जाता है, आपको प्रॉफिट मिल जाते हैं, तो फिर आपको ट्रेड सबसे सक्सेसफुल। उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। जो सिचुएशन मार्केट की है तो let them settle the market, market को सेटल होने दीजिए। उसके बाद अपने अपने लेवल्स को वॉच आउट करिए, आप प्राइस एक्शन को रीड करिए, ग्लोबल्स को रीड करिए, उसके उसके बाद अपनी पोजीशंस को आप एग्जीक्यूट करिए। एंट्री एंड एग्जिट आपकी परफेक्ट होनी चाहिए। ध्यान रखिए एंट्री एंड एग्जिट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, तभी आपका पैसा अच्छा बनने वाला है। और फ्रेंड्स अभी तक हमारे अभी तक हमने टेलीग्राम चैनल का आपने ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया, उससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है लाइव मार्केट में। लाइव मार्केट में मैं आप, आपको कई सारे लेवल्स जो है शेयर करता हूँ, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलती है ट्रेड्स को लेने में। अगर आप गलत ट्रेड में होते हैं तो भी आप अपने आप को बचा पाते हैं या एसएल को आराम से आप ट्रेल कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स I hope आपको सारे लेवल्स क्लियर हो गए हैं। तो इसके लिए एक लाइक तो जरूर बनता है, साथ ही जितना हो सके इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में साथ में किसी नई एनालिसिस, तब तक के लिए बी फियरलेस, लिव फीयरलेस।